हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म BSc Bio Wallah में। स्टूडेंट, प्रीवियस क्लास में मैंने आपके साथ सॉयल और इट्स टाइप या आप कह सकते हैं कि Soil Formation के बारे में, सॉयल के प्रकार के बारे में आपके साथ मैंने प्रीवियस क्लास में डिस्कशन किया। यानी कि इसके पहले की जो क्लास थी उसमें मैंने आपके साथ डिस्कशन किया कि सॉयल क्या होता है, सॉयल का फॉर्मेशन कैसे होता है, सॉयल कितने प्रकार का होता है, इंडिया में सॉयल कितने प्रकार के होते हैं। इन सब टॉपिक पे हमने प्रीवियस लेक्चर में आपके साथ डिस्कशन किया था। ठीक है, तो अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो जाके देख लीजिए, प्लेलिस्ट में वो शायद वीडियो पड़ी भी होगी, आप लोग वहाँ से देख लीजिएगा। आज इस लेक्चर में हम आपके साथ डिस्कशन करेंगे Soil Profile के बारे में। Soil Profile के बारे में, Soil Profile kya hota hai, आज इस लेक्चर में हम लोग डिटेल से इसके बारे में समझेंगे। तब तक हम आपको कुछ चीज़ों बता, कुछ चीज़ को बता रहे हैं, आप इस डायग्राम को अच्छी तरीके से देख लीजिए, क्योंकि इसी डायग्राम से आज हम बहुत सारी चीज़ों को समझने वाले हैं। देखिए, Soil Profile जो टॉपिक है एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, तो इसको आप मोस्ट इम्पॉर्टेंट लगा सकते हैं किसके लिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि प्रीवियस ईयर में देखा गया, ठीक है, ये Soil Profile काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, चलिए तब तक आप इस डायग्राम को देखिए, हम आपको Soil Profile के बारे में कुछ अच्छे तरीके से कुछ चीज़ों को बताते हैं। देखिए, जब सॉइल को आप वर्टिकली खोद डिग आउट करते हैं या खोदते हैं, जिसको हम लोग कह देते हैं हिंदी में डिग आउट करते हैं, जैसे भाई ये ऊपर से आप देख रहे हैं कि ये सॉइल है, ठीक है, ऊपर से आप देख रहे हैं कि इसके नीचे क्या है, सॉइल है। ठीक है, ये प्लांट है यानी कि ये एयर का पार्ट हो गया और इसके नीचे क्या होगा, सॉइल होगा। ठीक है, तो आप सॉइल को जब वर्टिकली डिग आउट करते हैं, खोदते हैं, तो काफ़ी गहराई तक आप देखते हैं कि एक के ऊपर एक जो लेयर होती है सॉइल की, वो क्या होती है, सुपरपोज्ड होती है, यानी कि उस पर दिखाई पड़ती है। ठीक है, एक के ऊपर एक लेयर आपको दिखाई पड़ती है और उस लेयर को हम लोग कहते हैं होरिजन। कुछ लोग होरिजॉन बोलते हैं, कुछ लोग होरिजन बोलते हैं। ठीक है, ठीक, क्या? Horizon, H O R I Z O N. कुछ लोग इसको होरिजोन या होरिजन बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपके ऊपर है, आप किस प्रकार से इसको पढ़ रहे हैं। जैसे आप लोग बहुत बार सुनेंगे एक शब्द होता है F U T U R E, इसको हम लोग क्या पढ़ते हैं? फ्यूचर। अब भाई अगर कोई इसको फटूरे पढ़ दे रहा है तो गलत नहीं है, क्योंकि वो पहली बार चीज़ों को पकड़ पढ़ रहा होगा तो भाई प्रोनाउंसिएशन उसका गलत हो सकता है या अलग हो सकता है। तो भाई वो पढ़ पढ़ तो वही रहा है फ्यूचर, लेकिन उसको अब नेचर को नटूरे पड़े, फ्यूचर के फटूरे पड़े, वो अलग प्रोसेस होता है, ठीक है। तो होरिजोन सभी का जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो अलग होता है, लेकिन सबका मतलब अगर एक निकले तब वो प्रोनाउंसिएशन सही है, ठीक है। चलिए, तो मैंने बताया जब आप सॉइल को वर्टिकली डिग आउट करते हैं, ठीक है, या फिर खोदते हैं, तो काफ़ी गहराई तक आपको क्या दिखाई पड़ता है, एक के ऊपर एक लेयर आपको सुपरपोज्ड या आप कह सकते हैं कि उसके ऊपर दिखाई पड़ती है। और उस लेयर को हम लोग होरिजन के नाम से जानते हैं। इतनी बात हम लोग बताया, ठीक है। अब बात आती है होरिजन क्या होता है, ठीक है। तो एक ग्रुप ऑफ होरिजन, ठीक है, उसको हम लोग कहते हैं सॉइल, ठीक है। यानी कि जब कई ग्रुप में होरिजन आपस में ऐसे ऐसे लगे होते हैं उसको हम लोग Soil Profile के नाम से जानते हैं, ठीक है। मैंने बताया कि उसमें क्या होता है, उस लेयर को हम लोग होरिजन कहते हैं, ठीक है। और होरिजन के ग्रुप को हम लोग Soil Profile का नाम देते हैं। भाई बहुत सारे होरिजन हैं, जैसे मान लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ लेयर है, ठीक है। तो हर एक लेयर को हम लोग होरिजन के नाम से जानते हैं। अब वो होरिजन का नाम कुछ हो सकता है, A horizon, B horizon, C horizon. तो वो सारे होरिजन को, जितने ये सारे ग्रुप दिखाई पड़ रहे हैं, ग्रुप ऑफ होरिजन को हम लोग Soil Profile के नाम से जानते हैं, ठीक है। चलिए चलिए पहले हम लोग समझते हैं ये जो होरिजन Soil Profile होता है, अगर देखेंगे आप इसमें टोटल सात लेयर होती है। बेसिकली तो पांच होती है, लेकिन इसको अभी हम बताते हैं कैसे ये सात लेयर होती है, ठीक है। तो आइए हम लोग चलते हैं मिट्टी के अंदर और देखते हैं हमको क्या मिलता है, ठीक है। ये ऊपर क्या है, सॉइल आपको बताया गया है, इसके नीचे यहाँ से सॉइल स्टार्ट हो रहा है और इसके नीचे सॉइल है। तो सॉइल में बहुत सारी लेयर होती है जिसके बारे में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, यानी कि उस लेयर के बारे में, ठीक। तो हम लोग आ चुके हैं सॉइल के सबसे निचली लेयर के पास, यानी कि सबसे निचले होरिजन के पास, ठीक है।
सबसे निचले होरिजन को हम लोग डी होरिजन कहते हैं या आर होरिजन के नाम से जाना जाता है। आर होरिजन के नाम से क्यों जानते हैं? क्योंकि पृथ्वी के जो सबसे नीचे का पार्ट होता है वहाँ पे बहुत बड़े-बड़े पत्थर हैं, तो आर होरिजन यानी कि रॉक वहाँ पे पाए जाते हैं बड़े-बड़े, इसलिए इसको हम लोग रॉक होरिजन के नाम फिर आर होरिजन के नाम से जानते हैं। ठीक है, या इसको इसी को हम लोग डी भी कह देते हैं, डी होरिजन। यहाँ पे क्या होते हैं? कंसोलिडेटेड रॉक, कंसोलिडेटेड रॉक होते हैं, मीन्स बड़े-बड़े ग्रुप में, समूह में, ठीक है, रॉक पाए जाते हैं। ठीक है, बड़े-बड़े ग्रुप पे, समूह में रॉक पाए जाते हैं। जब उस डी होरिजन के थोड़े से आप ऊपर की तरफ बढ़ेंगे तो आपको सी होरिजन देखने को मिलेगा। क्या मिलेगा? सी होरिजन। सी होरिजन जिसको हम लोग रिगोलिथ के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? रिगोलिथ। यहाँ पे आप लिख भी सकते हैं R I G O L I T H, regolith के नाम से जानते हैं। अभी हम पीडीएफ ये जब अपलोड करेंगे, ठीक है, तो वहाँ पे शायद ये चीज़ें आपको लिखी पड़ी मिलेगी, हम नोट्स में इसको लिख देंगे। ठीक है, ठीक है, यानी कि सी हो जो आपके ऊपर डी होरिजन के ऊपर जब आप पढ़ेंगे आपको सी होरिजन दिखने को मिलेगा, जिसको हम लोग लीगोरिथ सॉरी रिगोलिथ के नाम से जानते हैं, जो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। रिगोलिथ क्या होता है, ये दो नंबर में क्वेश्चन कई बार पूछे जा चुके हैं, इसलिए यहाँ से हो सकता है कि रिगोलिथ आपसे पूछ दे, यानी कि सी होरिजन ना पूछ के आपसे पूछ दे कि रिगोलिथ क्या होता है। ठीक है, तो ये दो नंबर में क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं यहाँ पे। ठीक है, जो ये रिगोलिथ होता है यानी कि फिर आप कह सकते हैं सी होरिजन होते हैं, इसमें वेदर्ड रॉक होते हैं। वेदर्ड रॉक मतलब क्या? जो ये बड़े बड़े रॉक आपको दिखाई पड़ रहे हैं, इसमें वेदरिंग होती है सॉइल के। जब हम पढ़ा रहे थे आपको सॉइल का फॉर्मेशन, तो यहाँ पे वेदरिंग के टर्म को कई बार हमने यूज किया था। तो इसमें वेदर होता है, यानी कि सॉइल जो बड़े बड़े सॉइल होते हैं वो छोटे छोटे सॉइल में टूट जाते हैं, यानी कि यहाँ पे बड़े सॉइल यानी कि बड़े बड़े चट्टान डी होरिजन में दिखाई पड़ते हैं, उससे छोटे छोटे चट्टान आपको सी होरिजन में दिखाई पड़ते हैं, यानी कि वेदर्ड रॉक यहाँ पे होता है, या अनकंसोलिडेटेड रॉक कह सकते हैं आप। यहाँ पे क्या है, कंसोलिडेटेड रॉक, तो इसमें क्या होता है, अनकंसोलिडेटेड रॉक यहाँ पे होता है, यानी कि इससे छोटे छोटे रॉक होते हैं। ठीक है, अब इसके ऊपर क्या आता है आपका, बी होरिजन, ठीक है। चलिए ये दो लेयर आपको समझ में आ गई, सी और डी, ठीक है। चलिए हम लोग ऊपर से अब ऊपर चलते हैं, सॉइल के ऊपर, वहाँ से अब नीचे की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, ठीक है। देखिए जब आप सॉइल के सबसे ऊपर देखते हैं, ठीक है, और एक चीज़ मैंने आपको सॉइल की डिफिनीशन बताई थी, सॉइल का डिफिनीशन क्या होता है, तो कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करके बताना है सॉइल की डिफिनीशन क्या होती है, ठीक है। एक लाइन वाली डिफिनीशन आप बताइएगा जो हमने एक लाइन में बताया है, ठीक है। चलिए कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखिए ये जो आपको सॉइल से जब आप नीचे की तरफ मूव करेंगे, ऊपर से जब नीचे की तरफ मूव करेंगे, सबसे टॉप पे, सबसे ऊपर की तरफ आपको एक लेयर दिखाई पड़ेगी जिसको हम लोग कहते हैं ए लेयर। क्या? ए, या इसी को हम लोग, या फिर आप ऐसे समझिए, जब आप सबसे ऊपर यानी कि टॉप मोस्ट लेयर की तरफ बढ़ेंगे तो आपको ओ लेयर देखने को मिलेगी। क्या मिलेगी? ओ लेयर, ओ होरिजन आपको देखने को मिलेगी। क्या देखने को मिलेगी? ओ होरिजन। जो ओ होरिजन है इसी को हम लोग दो ग्रुप पे बांट देते हैं, ओ वन और ओ टू, ठीक है। आगे हम लोग समझेंगे, चलिए ये भी समझ लेते हैं। देखिए सबसे ऊपर जो लेयर होता है इसको हम लोग ओ होरिजन के नाम से जानते हैं। इस दोनों को, इन दोनों लेयर को ओ होरिजन के नाम से जानते हैं। और ओ को दो भागों में बांट दिया गया है, ओ वन और ओ टू। इसी ओ वन को हम लोग ए जीरो जीरो, ठीक है, और ओ टू को हम लोग ए जीरो होरिजन के नाम से भी जानते हैं। यानी कि ये दोनों जो लो लेयर है, ठीक है, परत जो है, होरिजन जो है, ओ होरिजन के नाम से जानते हैं। अगर आप एक एक लेयर की बात करें तो इसको हम लोग ओ वन और इसको ओ टू के नाम से जानते हैं, या इसी को हम लोग ए जीरो जीरो या ए वन लेयर के नाम से जानते हैं। इतनी बात समझ में आई? अच्छा, थोड़ी सी और लेयर समझ लीजिए यहाँ पे। जब आप उसके नीचे जाएंगे तो आपको फिर ए होरिजन देखने को मिलेगा या ए रीजन आपको देखने को मिलेगा। ए रीजन में दो चीज़ें होती हैं, ए वन और ए टू, तो ए वन लेयर और ए टू लेयर। तो देखा आपने कि यहाँ पे क्या है, A one, A zero zero, A zero, A one और ए टू। तो इन सबको मिला के हम लोग कहते हैं ए होरिजन, ठीक है। इन सभी को मिला के कह देते हैं ए होरिजन। तो आपने देखा यहाँ पे आपको कितनी लेयर देखने को मिली, वन टू थ्री फोर, चार। उसके नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पे ये पाँच, ठीक है, ये सी वाला छः और ये सात, टोटल सात लेयर हो गई, ठीक है।
लेकिन आपने देखा कि जो ए वन या फिर ए होरिजन है ये दो लेयर से मिलके बनी है, ठीक है। तो कहला है क्या है इसमें, ए जीरो जीरो, ए वन, ठीक है, ए टू और ए थ्री, ए टू। यानी कि अगर हम इस तरीके से गिने, ये ओ होरिजन हो गया एक, ये दोनों आपका ए होरिजन यानी कि दो, ये तीन, ठीक है, ये, ये चार और ये पाँच। बेसिकली तो यहाँ पे पाँच लेयर है, लेकिन हम इसको सात लेयर से कंपैरिजन कर रहे हैं, ठीक है। चलिए सात लेयर यहाँ पे हो गई, कौन कौन सी हो गई, अगर आप ऐसे पढ़ेंगे A zero zero, A zero, A one, A two, B C D, तो सात लेयर हो जाएगी। लेकिन आपको अगर ऐसे पढ़ रहे हैं ए वन और ए टू को, सॉरी ए जीरो जीरो यानी कि ओ वन और ओ टू को मिलाएंगे तो O horizon, A one plus A two मिलाएंगे तो ए होरिजन यानी कि दो हो गया, फिर बी सी डी यानी कि सब पांच होरिजन हो गए। चलिए पांच लेयर हो गई। चलिए ये बात हो गई, सात लेयर आपको क्लियर हो गया, यानी कि होरिजन सारे क्लियर हो गए। आगे समझिए, इतनी बात समझ में आई है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आपको सारी चीज़ें क्रिस्टल क्लियर हो गई, यहाँ तक कभी कोई दिक्कत नहीं है आपको, ठीक है। चलिए वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको डेली डेली नोटिफिकेशंस मिलते रहे। चलिए अब समझते हैं दो तीन टर्म आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा होगा, लीटर, डफ, ह्यूमस, इवैल्यूएशन, ये सब क्या होता है। देखिए भाई, सॉइल जो सबसे ऊपर की लेयर होती है उसको हम लोग सॉइल का नाम देते हैं, ठीक है। तो देखिए सॉइल पे आप देखते हैं कि बहुत सारे प्लांट हैं, बहुत सारे प्लांट आपको दिखाई पड़ते हैं पृथ्वी पे, बहुत सारे एनिमल दिखाई पड़ते हैं, डिफरेंट टाइप की चीज़ें आपको दिखाई पड़ती हैं, ठीक है। तो देखिए जो भी चीज़ें freshly fallen part of plant, part का कोई प्लांट, पार्ट, पा-, प्लांट का कोई पार्ट, जैसे लीफ हो गया, ट्विग टहनी हो गई, उसकी ब्रांचेज हो गई, शाखाएं हो गई, या एनिमल हो गया, ठीक है, कोई भी चीज़ अगर जब पृथ्वी पे गिरती है फ्रेशली फॉलन पार्ट में, चाहे वो प्लांट हो चाहे एनिमल हो, तो उसको हम लोग लीटर के नाम से जानते हैं। नहीं समझ में आया? हमने ये बताया जब पृथ्वी पे कोई फ्रेश फॉलन पार्टिकल या प्लांट का पार्ट हो या फिर एनिमल हो, ठीक है, जब वह पृथ्वी पर गिरता है और उसमें कोई डिकम्पोजिशन नहीं होता है, इसको हम लोग कहते हैं लीटर। क्या कहते हैं? लीटर। जैसे मान लीजिए कि ये लीफ प्लांट है, प्लांट की लीफ यहाँ पे गिर गई, ठीक, गिर गई, प्लांट की टहनी गिर गई, प्लांट का ट्विग गिर गया, कोई एनिमल मर गया, तो उसको हम लोग कहते हैं लीटर। देखिए प्लांट गिरा केवल, उस पर कोई प्रोसेसिंग नहीं हुई, ना उस पर कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म अभी अटैक किया है, ना कोई डिकम्पोजर उस पर आया है, कोई चीज़ें अभी नहीं है। मान लीजिए कि आपको जैसे ही प्लांट गिरा है उस चीज़ को हम लोग कहते हैं लीटर। उसको किस नाम से जानते हैं? लीटर। डेफिनेशन से बताएं, any freshly fallen part of plant O R R animal like group of leaf, बहुत सारी समूह पत्तियाँ, ठीक है, ट्विग, टहनी या एनिमल कोई भी हो, ठीक है, जब वो गिरता है फ्रेशली फॉलन पार्ट के रूप में, उसको हम लोग लीटर के नाम से जानते हैं। जो ये लीटर होता है इसमें दो होरिजन होता है, मैंने बताया ए जीरो जीरो और ए जीरो, यानी कि ओ वन और ओ टू, ओ वन और ओ टू, ठीक है, दो होरिजन होती है। अब जो आपका ओ जीरो जीरो होता है इसमें पार्शियली डिकम्पोज्ड रॉक भी पाए जाते हैं। मैंने बताया जो आपका ए जीरो जीरो है, ठीक है, ठीक, फिर से समझिए, जो भी पार्ट आपका फ्रेशली पार्ट गिरा, ठीक है, चाहे वो पत्ती हो चाहे टहनी हो चाहे कुछ भी गिरा, तो उसको हम लोग किसके नाम से जानते हैं? लीटर के नाम से, ठीक है। चलिए आगे समझिए स्टूडेंट, लीटर के बाद आपको एक और टर्म दिखाई पड़ रहा होगा, डफ। डफ क्या होता है? डफ देखिए उसको कहते हैं जैसे कोई फ्रेशली फॉलन पार्ट गिरा, कोई पार्ट गिरा सॉइल पे और उसको डिकम्पोजर आए, यानी कि उसको खाने वाले आए, माइक्रो ऑर्गेनिज्म आया, उसको छोटे छोटे भागों में तोड़ दिया, यानी कि थोड़े बहुत मात्रा में उसको डिकम्पोज कर दिया, पार्शियली थोड़े से मात्रा में उसको डिकम्पोज कर दिया, उसको हम लोग डफ के नाम से जानते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल पीपल का प्लांट सपोज करिए ये है, पीपल की पत्ती गिरी, ठीक, पत्ती गिरी तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, पत्ती गिरी उसको डफ कहे। जब उसी पत्ती में आप देखेंगे, दो या तीन दिन बाद देखेंगे उस पत्ती को, तो पत्ती में आपको सिर्फ वेंस दिखाई पड़ेंगे, सारे पार्ट कहाँ चले जाते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को उसको खा करके ख़त्म कर देते हैं, उसको हम लोग डफ के नाम से जानते हैं। ठीक, यानी कि partially decompose part of freshly fallen particle या part is known as duff. जो भी पार्टिकल गिरा था फ्रेशली, उसको जब माइक्रो ऑर्गेनिज्म थोड़े मात्रा में, पार्शियली मात्रा में डिकम्पोज कर देते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म डिकम्पोज कर देते हैं, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, डफ। उसको हम लोग डफ के नाम से जानते हैं। ये कहाँ दिखाई पड़ता है डफ आपको? A two, sorry A zero या ओ टू लेयर में दिखाई पड़ता है। दूसरा आता है आपका ह्यूमस। अगले टर्म में क्या है? ह्यूमस। ह्यूमस का मतलब क्या है? जब फ्रेशली फॉलन पार्टिकल कंप्लीट रूप से डिकम्पोज हो जाता है, ठीक है, उसको हम लोग ह्यूमस के नाम से जानते हैं। यहाँ पे क्या था, लीटर में, ठीक, लीटर में कोई पार्टिकल गिरा, ठीक, फ्रेशली फॉलन पार्टिकल, उसको लीटर कहते हैं। जब थोड़े मात्रा में उसका डिकम्पोजिशन हुआ, डिकम्पोजर कंपोजिशन हुआ, उसको डफ के मात्रा, डफ के नाम से जानते हैं। जब कंप्लीट रूप से उसका डिकम्पोजिशन हो जाता है, उसको हम लोग ह्यूमस के नाम से जानते हैं। ठीक है, जैसे आपको पता है कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म या फिर कोई भी ऑर्गेनिज्म है, प्लांट है या फिर एनिमल है, जो उनकी बॉडी होती है, ठीक है, कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म या ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, तो आपको पता जो उसकी बॉडी होती है डिफरेंट ऑर्गेनिक मैटर का बना होता है, जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, लिपिड, विटामिन एक्सेट्रा, सारी चीज़ें क्या है वो किसकी बनी है, इसी सब जो ये आपको मैंने बताया कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ये सभी माइक्रो ऑर्गेनिज्म या फिर आप कह सकते हैं कि ऑर्गेनिज्म की जो बॉडी होती है इन्हीं से बनी होती है, कार्बोहाइड्रेट यानी कि सी एच ओ से मिलके बनी होती है। तो ये सब क्या है, ह्यूमस। ये सब क्या बनाएंगे, ह्यूमस। भाई सॉइल में गिरे तो वो कंप्लीट रूप से डिकम्पोज हो जाएंगे, तो क्या बना लेंगे, ह्यूमस। यानी कि जिस सॉइल में ह्यूमस जितनी मात्रा में होगी वह सॉइल उतनी ही फर्टाइल होगी। ठीक है, और उसमें वाटर होल्डिंग की कैपेसिटी भी ज़्यादा होगी, यानी कि वाटर एब्जॉर्ब करने की क्षमता भी प्लांट में ज़्यादा होगी। कहने का मतलब भाई अब माइक्रो ऑर्गेनिज्म गिरा, पत्ती गिरी, लीफ गिरा, ट्विग टहनी गिरी, ठीक है, कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म वहाँ पे डाइड कर गया, तो क्या हुआ उसके बाद उसका डफिंग हुआ, यानी कि पार्शियली रूप से डिकम्पोज हुआ, फिर कंप्लीट रूप से डिकम्पोज हुआ, जिसको हम लोग ह्यूमस कहते हैं। और जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसमें प्रोटीन, विटामिन, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, सारी चीज़ें इंक्लूड है। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसको खाएगा और उसी जगह मान लीजिए कि ख़त्म कर दिया, ठीक है, तो वहाँ पे आपको पता जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो था वो किसका बना होगा भाई, उसके अंदर जो उसकी बॉडी होगी वो डिफरेंट केमिकल से, यानी कि प्रोटीन की, लिपिड की, इन सब की बनी होगी। तो क्या होगा, इन सब की बनी होगी तो भाई उसी सॉइल में वो सब चीज़ें ऐड हो जाएगी, तो सॉइल कैसी हो जाएगी, वो सॉइल फर्टाइल हो जाएगी। वो सॉइल कैसी हो जाएगी, फर्टाइल हो जाएगी, ठीक है। और क्या हो जाएगी, उसमें वाटर की जो होल्डिंग कैपेसिटी होगी वो भी बढ़ जाएगी, मतलब वाटर को रोकने की क्षमता ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। जैसे आपको पता है कि बलुई मिट्टी है जिसमें ह्यूमस की मात्रा कम होती है, बहुत कम होती है आप कह सकते हैं कि। तो कभी-कभी आप जब पानी देते हैं तो एक घंटे बाद देखते हैं पता चला कि वो सूख जाता है, तो पानी कहाँ गया, तो पानी वो सूख जाता है, ठीक है। चलिए, तो आपको ये तीन चीज़ें समझ में आई, क्या क्या, tuff, sorry silter, sorry litter, tuff और ह्यूमस, ये तीन टर्मिनोलॉजी आपको समझ में शायद आ गई होगी, ठीक है। तीन वर्ड क्लियर हो गए। चलिए अगला समझते हैं हम लोग ए टू लेयर के बाद हम लोग ए वन के बाद ए टू लेयर की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। अब क्या हुआ भाई, ह्यूमस कहाँ था आपका ए टू ए वन लेयर में, ठीक है, बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक मैटर है वहाँ पे। जब वो ऑर्गेनिक मैटर ट्रांसफ़र हो जाते हैं किसमें, ए टू लेयर में। अब ये क्या होता है, इससे बहुत सारे ऑर्गेनिक मैटर है भाई, ह्यूमस यहाँ पे ज़्यादा है तो ऑर्गेनिक मैटर क्या है, ज़्यादा है, तो जो इसके ऑर्गेनिक मैटर है वो ट्रांसफ़र हो जाते हैं किसमें, ई यानी कि ए टू लेयर में। क्यों ट्रांसफ़र इस पे हो जाते हैं भैया, क्योंकि यहाँ पे ग्रेविटी ज़्यादा होती है, तो ये ग्रेविटी के कारण और नीचे चले जाते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग कहते हैं ई इलुवेशन। क्या कहते हैं हम लोग, इलुविएशन। इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं इलुविएशन, यानी कि जब सॉइल रिच या फिर कह सकते हैं कि ह्यूमस रिच एरिया से क्या हो जाता है कि ह्यूमस या ऑर्गेनिक मैटर नीचे की तरफ ट्रांसफ़र हो जाता है, ए टू लेयर में ट्रांसफ़र हो जाता है, उसको हम लोग ई इलुविएशन के नाम से जानते हैं, इलुविएशन।
और आपको कंपटीशन में पूछ देता है कभी-कभी ए वन और ए टू के बीच में एक लेयर पाई जाती है, उसका क्या नाम है? तो ए टू और ए, ए वन और ए टू के बीच में एक लेयर पाई जाती है, उसका नाम है ई लेयर। ई लेयर का मतलब क्या? ई इलुविएशन लेयर। ई का मतलब क्या है? इलुविएशन लेयर, ठीक है। तो आप लोग इसको ध्यान में रखिएगा। इलुविएशन यानी कि ई लेयर कहाँ पाई जाती है? ए वन और ए टू के बीच में पाई जाती है, ठीक है। देखिए जो सॉइल की रूट होती है, ठीक है, जो रूट होती है सॉइल की, वो बहुत कम होती है कि इस लेयर तक ये आ जाए, ठीक। इस लेयर तक बहुत कम होता है कि सॉइल की रूट आ जाए, क्योंकि सॉइल की अगर आप देखेंगे यहाँ से लेकर के इतनी लेयर तक आप जब जाएंगे, ए टू तक जाएंगे, तो यहाँ तक सॉइल की जो गहराई होती है वो लगभग अस्सी से सौ फीट हो जाती है, अस्सी से सौ फीट गहराई हो जाती है, ठीक है। तो ये रहा आपके किसके बारे में, आप कह सकते हैं कि आपके लेयर्स के बारे में, ठीक है। देखिए उसके नीचे आपका एक और लेयर है बी होरिजन, यानी कि इलुविएशन लेयर। कौन सा layer? Eluviation layer. Eluviation layer में क्या होता है? इलुविएशन लेयर में क्या होता है? यहाँ पे जो पार्टिकल होते हैं, ठीक है, इलुविएशन लेयर में ये यहाँ से यहाँ की तरफ मूव कर जाता है, ठीक है, और यहाँ पे एक्यूमुलेट हो जाता है, ठीक। चलिए, तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे ज़्यादा मात्रा में ह्यूमस है और ये नीचे की तरफ मूव कर गया, ठीक है। चलिए आइए लैंग्वेज के माध्यम से एक एक, हाँ, और एक चीज़ हम लोग समझ लेते हैं। ये देखिए जो यहाँ से ए वन से लेकर के आप कह सकते हैं ए जीरो जीरो से लेकर के जो बी तक की लेयर होती है, ये सॉइल की टॉप सॉइल होती है, यानी कि अच्छी सॉइल मानी जाती है। यहाँ तक की सॉइल सबसे अच्छी मानी जाती है, यानी कि टॉप सॉइल में आती है। और देखिए जो ये सॉइल की साइज के हिसाब से देखेंगे तो ए टू से लेकर, सॉरी ए जीरो से लेकर या फिर ओ टू से लेकर के पी तक की जो लेयर होती है उसको हम लोग सोलम के नाम से जानते हैं, और स्टडी ऑफ सॉइल को हम लोग इडेफोलॉजी भी कहते हैं। तो ये पूरा रहा सॉइल के प्रोफाइल के बारे में। अब देखिए वही सारी चीज़ें हम लोग लैंग्वेज के माध्यम से लिखाए हुए हैं। हम एक एक टॉपिक को स्पीडली पढ़ेंगे और आपको समझाते हुए आगे निकल जाएंगे, ठीक। तो अब दस मिनट में क्लास भी हमको ओवर करनी है, लगभग सत्ताईस मिनट हो भी गया है, ठीक है। तो दस मिनट में सारी चीज़ें आपकी कवर कर दिया जाएगा। चलिए Soil Profile क्या हुआ वो भी मैंने बता दिया, इसके डिफरेंट लेयर के बारे में बता दिया। अगर आप लोग नहीं समझे हैं, हमने अच्छे समझाया, तो आप एक बार फिर से वीडियो को पॉज बैक जाइएगा, फिर से देख लीजिएगा, ठीक। आपकी टू एक्स स्पीड भी आप लोग देख लीजिएगा। तो लिखा गया the soil profile is defined as, किस प्रकार से डिफाइन किया गया है, the sequence and the nature of horizon over layer sub super sorry superposed one above other and exposed in pith section dug through the soil matter, ठीक है, mantle, the soil horizon is defined as, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ी सी हमें लगता है कि मिस्टेक हो गई है, ठीक, यहाँ समझिए, the soil profile is defined as, यानी कि सीक्वेंस ऑफ नेचर या होरिजन या लेयर एक के ऊपर जो एक्सपोज्ड हुआ है उसको हम लोग Soil Profile के नाम से जानते हैं। उसके बाद लिखा है फुल स्टॉप यहाँ पे लगा लीजिएगा, section dug through the soil mantle, the soil horizon is the layer of parallel of the soil surface adjoining layer are dissimilar. A soil profile consists of different horizon which give the given as below. ठीक, ये बात समझ में हजम हुई आपकी बात ये, यानी कि जो एक के ऊपर एक लेयर जो आप उसको खोजेंगे तो आपको दिखेगा एडजॉइनिंग, यानी कि एक के ऊपर एक लेयर ऐसी पड़ी हुई दिखाई पड़ेगी जो इस प्रकार से आपको दिखाई यानी कि दिखाया गया है। पहला आपका है ए होरिजन, इसमें आपका बहुत सारे लेयर आते हैं, कौन कौन से आता है उसको समझिए। तो ए होरिजन क्या है, it is the outer most layer of the soil consist of undecompose या partially and fully decompose humus from upper to lower side. The horizon of A A horizon constitute following sub horizon, यानी कि ए में बहुत सारे सब होरिजन आते हैं, जैसे A zero zero, A, A zero, A one और ए टू। पहला आपका आ गया क्या, ए जीरो जीरो या ओ वन लेयर। ये जो ओ वन या ए जीरो जीरो लेयर होता है सबसे ऊपर की यानी कि टॉप की सॉइल होती है, जिसमें freshly fallen leaf particle, bunches, branches, leaves, twig, flower, fruits, different animals आके वहाँ पे डाई कर जाते हैं, यानी कि मर जाते हैं। तो जब वहाँ पे मर जाते हैं उसको लीटर के नाम से जानते हैं, ठीक है। दूसरा आता है आपका ए जीरो या फिर ओ टू लेयर, ठीक है। It is the present between below the O one level. जो ओ टू लेयर होता है या फिर ए जीरो जीरो लेयर होता है, वो ए जीरो जीरो लेयर आप कह सकते हैं कि ये A zero layer A zero zero के नीचे, या फिर आप कह सकते हैं ओ टू ओ वन के नीचे ये क्या होता है, स्थिर होता है। जिसमें क्या होता है, लीटर ज़्यादा मात्रा में होते हैं और वो पार्शियली डिकम्पोज होता है और यहाँ पे डफ बन जाता है। जब पार्शियली डिकम्पोज हो जाता है तो डफ बन जाता है।
ठीक है, अगला आता आपका A horizon, it is present just below the O two layer. ये ओ टू लेयर के नीचे होता है, जो डार्क कलर का होता है, जिसमें ह्यूमस की मात्रा क्या होती है, रिच है इन ऑर्गेनिक मैटर, जिसमें ऑर्गेनिक मैटर यानी कि ज़्यादा होती है। It means finely divided organic matter यहाँ पे होते हैं, जो किसके द्वारा, यानी कि उसमें बहुत सारे मिनरल की मात्रा होती है जो ह्यूमस का फॉर्मेशन करते हैं। जो ह्यूमस होता है वो डार्क ब्लैक या फिर ब्राउन ब्लैक कलर का होता है। अगला आता है आपका ए टू लेयर यानी कि एलुविएशन लेयर। जो ए टू लेयर होता है ये कहाँ होता है, ए वन के नीचे होता है, जो लाइट कलर का होता है, जिसमें मिनरल की संख्या ज़्यादा होती है, लेस अमाउंट पे ऑर्गेनिक मैटर होती है। ठीक है, इसको हम लोग इलुविएशन जोन के नाम से जानते हैं क्योंकि यहाँ पर न्यूट्रिएंट की मात्रा ज़्यादा होती है। ठीक है, सॉरी, जो न्यूट्रिएंट होता है वो नीचे की तरफ मूव करता है। मूव करने के बाद वो कहाँ पहुँच जाता है, एलुविएशन लेयर पे, यानी कि ए टू एम बी होरिजन में। जो बी होरिजन होता है वो ए टू के नीचे होता है, जो सब सॉइल कहते हैं जिसको हम लोग। इसमें क्या होता है, ह्यूमस की मात्रा कम होती है और रूट यहाँ तक अच्छे से डेवलप्ड नहीं हो पाता, यहाँ तक रूट नहीं पहुँच पाता। इसको हम लोग इलुविएशन जोन के नाम से कहते हैं क्योंकि यहाँ पे मिनरल जो होते हैं वो रिच नहीं पाते। ठीक है, जो ए वन और ए टू लेयर होता है, ठीक है, ये किसका कलेक्शन होता है, ठीक है, बी का। चलिए आगे बढ़िए। तो ए वन और ए टू लेयर मिलकर के बी होरिजन यानी कि उसके नीचे बी होरिजन पाया जाता है, जिसको हम लोग सोलम के नाम से जानते हैं, यानी कि ए वन ए टू और बी मिलके बहुत अच्छी सॉइल बनाते हैं, इसको हम लोग सोलर या फिर मिनरल सॉइल के नाम से जानते हैं। अगला आता आपका सी होरिजन। सी होरिजन जो होता है उसमें क्या होता है, सी होरिजन में, ठीक है, इनकम्प्लीटली वेदर रॉक होता है। ठीक है, यानी कि सब सुपर पोस्ट होते, सब सुपर सॉलिड पोस्ट होते हैं। ठीक है, जिसको हम लोग लिगोरिथ के नाम से जानते हैं। अब बात आती है लिगोरिथ क्या होता है। देखिए लिगोरिथ क्या है, ग्रीक वर्ड है जिसमें लिगोस और राइगोस और लिथस से मिलके बना है। तो राइगोस का मतलब होता है ब्लैंकेट और रॉक, लिथस का मतलब होता है रॉक। तो यानी कि जो अनकंसॉलिडेटेड, कहाँ चला गया यहाँ पे, जो अनकंसॉलिडेटेड रॉक होता है या वेदर्ड रॉक होते हैं, तो बेड की तरह, बेड समझ रहे हैं कि वो सॉइल के ऊपर, ठीक है, सॉइल के ऊपर एक पतली सी चादर कह सकते हैं कि लेयर सी बनाती है, ठीक है, यानी कि सी लेयर बनाती है, उसको हम लोग कहते हैं क्या, बेड रॉक यानी कि लिगोलिथ। नहीं समझ में आया? हमारे कहने का मतलब ये है जो सी लेयर होती है, ठीक, वो पतली सी आप कह सकते हैं सीट की तरह, चादर की तरह एक स्ट्रक्चर बनाती है, किसकी, आप कह सकते हैं कि रॉक की, रॉक का एक बेड बनाता है, रॉक पत्थर की चट्टानों का बेड बनाता है, ठीक, पतली सी, उसको हम लोग सी होरिजन या फिर लिगोलिथ के नाम से जानते हैं। उसके नीचे क्या होता है, आर होरिजन या फिर डी होरिजन होता है, जो सी होरिजन के नीचे होता है, जिसे पेरेंट यानी कि बड़े बड़े चट्टाने राखें पाई जाती है।
अगला आता है आपका ह्यूमस। ह्यूमस क्या होता है? मैंने बताया कि जब कोई भी पार्टिकल ऑर्गेनिक मैटर सॉइल में गिरता है तो उसमें जब वो पूरी तरह से टूट जाता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म में, तो उसको हम लोग ह्यूमस के नाम से जानते हैं। और इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं? प्रोसेस ऑफ ह्यूमस को ह्यूमिफिकेशन के नाम से जानते हैं। अब आती है form of humus. Form of humus का मतलब ह्यूमस को दो भागों में बांटा गया है। पहला है मोर ह्यूमस, दूसरा है आपका मल ह्यूमस। मोर ह्यूमस और मल ह्यूमस। मोर ह्यूमस क्या होता है उसको समझिए, ठीक है। देखिए वही लिखा गया, on the basis of nature of the mineral matter, organic matter of organism, humus are classified into two form. पहला क्या है? मोर ह्यूमस। मोर ह्यूमस क्या होता है? देखिए मोर ह्यूमस जब थोड़ा सा या फुल्ली डिकम्पोज मिनरल होता है, ठीक है, उसको हम लोग, ठीक ऐसे समझिए आप, जब जो ऑर्गेनिक मैटर होता है, जो भी मिनरल्स गिरी आपके सॉइल पे, ठीक है, वो आप कह सकते हैं कि पार्शियली रूप से, ठीक है, थोड़ा सा डिकम्पोज हो जाए, थोड़ी मात्रा में डिकम्पोज जाए, कंप्लीट रूप से ब्रोकन नहीं होता है, उसको हम लोग मोर ह्यूमस के नाम से जानते हैं। यानी कि जो आपका ह्यूमस होता है, जब वो अच्छी तरीके से क्या होता है, ह्यूमस नहीं बन पाता, यानी कि थोड़े मात्रा में केवल वो टूटता है, उसको मार ह्यूमस के नाम से जानते हैं। दूसरा आता है आपका मल ह्यूमस, जो कंप्लीट रूप से टूट जाता है, उसको हम लोग मल ह्यूमस के नाम से जानते हैं। मार ह्यूमस को हम लोग रा ह्यूमस के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि ये कच्चा यानी कि थोड़े बहुत मात्रा में ये टूटा हुआ था। लेकिन जो आपका मल ह्यूमस होता है, इसको मेच्योर ह्यूमस के नाम से जानते हैं, क्योंकि ये अच्छी तरीके से यहाँ पे टूट जाते हैं, ठीक। तो इसमें जो आपका देखते हैं जो मॉर ह्यूमस होता है, ठीक है, मॉर ह्यूमस, मॉर ह्यूमस कौन समझ रहे, ठीक है, रा, रा वाला, ठीक है, ये वाला। यहाँ पे आप देखते हैं आपको अर्थवर्म दिखाई पड़ती है। अर्थवर्म मतलब केचुआ। जब कहीं आप देखते हैं गोबर को, भाई गाँव के डंक को कहीं एकोमोडेट किया जाता है, गोबर को कहीं एकत्रित किया जाता है, तो आप देखते हैं मान लीजिए कि गोबर को एकत्रित किया तो गोबर के ऊपर देखते हैं आपको कुछ ऐसे लेयर दिखाई पड़ती है जहाँ पे कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म एक्टिविटी नहीं होती है, वो वैसे के वैसे पड़े रहते हैं। लेकिन आप जब इसको नीचे की तरफ खोदते हैं, डिग करते हैं, तो आपको दिखाई पड़ेगा कि क्या है कि आपके जो आपका गोबर है यानी कि डंक का जो गोबर है, आप जो एक मिनट किए हैं वो एकदम भुरभुरा हो जाता है, उसमें केचुआ आपको देखने को मिलता है, यानी कि वो चाल देते हैं उसको, ठीक है, यानी कि भुरभुरा बना देते हैं, यानी कि उसमें वहाँ पे अर्थवर्म पाए जाते हैं। मीन्स हमारे कहने का मतलब ये था, जो मर यानी कि मर ह्यूमस होता है, ठीक है, उसको राई ह्यूमस कहते हैं, ठीक है, उसमें ऑर्गेनिक मैटर लेस मात्रा में होती है, ठीक है। दूसरा होता है आपका मल ह्यूमस, जो क्या होता है, जो पोरस होता है, उस पर ज़्यादा मात्रा में क्या होती है, मिनरल्स होती है, जिसमें अर्थवर्म ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, ठीक है, यानी कि वो ज़्यादा यानी कि वहाँ पे ज़्यादा मात्रा में इसलिए पाए जाते हैं क्योंकि उस सॉइल को वो अच्छी तरीके से मैच्योर यानी कि मैच्योर हो जाता है और अच्छी तरीके से उसको, उसको भुरभुरा यानी कि उस, उससे ऑर्गेनिक मैटर ज़्यादा होता है तो उससे भोजन पानी अपना लेते हैं। तो ये क्या होता है, ये फुल्ली डिकम्पोज नहीं होता, यानी कि रॉ मैटर में होता है, कच्चा आप कह सकते हैं होता है ह्यूमस, और ये पूरा अच्छी तरीके से क्या हो जाता है, आप कह सकते हैं कि एकदम मैच्योर हो जाता है, ठीक है। तो ये पूरा था आपके बारे में, किसके बारे में, ह्यूमस के बारे में। अब अगला बात आती है फंक्शन ऑफ ह्यूमस, ठीक, फंक्शन ऑफ ह्यूमस, ह्यूमस का क्या कार्य होता है। तो ह्यूमस का पहला क्या है, मेक द सॉइल फर्टाइल। जिस मात-, जिस सॉइल में ह्यूमस की मात्रा ज़्यादा होती है वो सॉइल ज़्यादा फर्टाइल होती है। दूसरा आता है it has much W H C यानी कि वाटर होल्डिंग कैपेसिटी, यानी कि जिस पे ह्यूमस ज़्यादा होगा वो सॉइल अच्छी तरीके से वहाँ पे वाटर को एब्जॉर्ब कर लेता है। तीसरा आता है it make clay soil porous and hence increase the aeration of the soil, increases permeability of H two, यानी कि जिस मात्रा में ह्यूमस ज़्यादा होगा, ठीक है, अर्थवर्म वगैरह ज़्यादा पाएंगे, वो मिट्टी क्या हो जाएगी, पोरस हो जाएगी। अब वो वाटर को ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा, एरिएशन ज़्यादा सिंचाई करेगा, और ज़्यादा सिंचाई होगी तो उस पर वाटर की मात्रा ज़्यादा होगी। तो ये इसकी क्या थी, फंक्शन थे ह्यूमस के, ठीक है। तो ये पूरा आपका क्या आपका कवर हो जाता है, आपका Soil Profile. अब आपके सिलेबस के लास्ट में आप जब सिलेबस उठाएंगे, सेकेंड यूनिट देखेंगे, तो आपको सिलेबस में लास्ट टॉपिक दिया गया है रिक्लेमेशन। रिक्लेमेशन का मतलब क्या होता है, और हाँ अभी तक जो हमने बताया वो आपके माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, आपके सिलेबस में माइक्रो सॉइल माइक्रो ऑर्गेनिज्म दिया था, उसी के तहत मैंने आपको वो चीज़ें बताई। फिर मैंने बताया कि लास्ट में आपके सिलेबस में एक पॉइंट आता है रिक्लेमेशन, ठीक है, जिसका मतलब होता है सॉइल का मतलब, सॉइल मतलब समझ लिया मिट्टी, रिक्लेमेशन मतलब सुधार, मिट्टी का यानी कि भूमि का सुधार आप कैसे करेंगे, ठीक है। अब मिट्टी में आप किसका सुधार करेंगे भाई, जो मिट्टी खराब हो चुकी है। भाई हम लोग किसको कहते हैं ना, भाई आप कहते हैं हम तो आपको सुधार देंगे, तो किसको कोई सुधारता है, जो बिगड़ा हुआ होता है, ठीक है। तो मिट्टी रिक्लेमेशन है कि मिट्टी का सुधार, भूमि का सुधार।
तो सुधार किसका करेंगे? जो खराब सॉइल है यानी कि एसिडिक सॉइल है, जो जो साल्टी सॉइल है उसका सुधार करेंगे। तो मिट्टी के प्रॉब्लम को सॉइल कहते हैं, ठीक है, यानी कि मिट्टी के सुधार को, ठीक, जिसका हम लोग सुधार करें ऐसे मिट्टी को हम लोग प्रॉब्लम सॉइल के नाम से जानते हैं। यानी कि जैसे एसिडिक सॉइल है तो प्रॉब्लम सॉइल है, बेसिक सॉइल तो प्रॉब्लम सॉइल है, ज़्यादा मात्रा में एसिड की मात्रा है, आप कह सकते हैं कि बेस की मात्रा है, तो क्या है, सॉइल प्रॉब्लम है, ठीक। तो आपके सिलेबस में सॉइल रिक्लेमेशन है कि सॉइल के सुधार के बारे में दिया गया है, तो हम लोग किसका सुधार करेंगे, उस मिट्टी के करेंगे जिसमें प्रॉब्लम हो। तो पहले हम लोग प्रॉब्लम सॉइल को समझेंगे, प्रॉब्लम सॉइल है क्या, उसमें कैसे कैसे सुधार करेंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं इसी टॉपिक के साथ, यानी कि सॉइल प्रॉब्लम या सॉइल रिक्लेमेशन के साथ नेक्स्ट लेक्चर में। आपके अगर कोई डाउट, कोई क्वेरीज, कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में अपने डाउट, क्वेरीज, क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक के साथ।